So hello everyone, forum M K channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली बीएससी नर्सिंग कोर्स में एडमिशन स्टार्ट हो चुका है, प्रवेश स्टार्ट हो चुका है 2022 और 23 के लिए। अगर आप भी गवर्नमेंट यानी कि सरकारी नर्सिंग कॉलेज से बीएससी नर्सिंग कोर्स करना चाहते हैं तो आपको भी यहाँ पर पंजीकरण करना होगा, रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब आप बोलेंगे सर कैसे करना है, तो इसका प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से आपको यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करना है, रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आपको करना है। तो अगर आपको भी गवर्नमेंट कॉलेज में प्रवेश चाहिए तो ये फॉर्म आपको भी फिलअप करना होगा। और यहाँ पर पंजीकरण स्टार्ट हो चुका है बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए। तभी तो मैं आपसे बोलता हूँ कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा तो सबसे पहले अपडेट आपको ही मिलेगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, कितना मेरिट यहाँ पर जाने वाला है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि यहाँ पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकता है। जी हाँ बिल्कुल, चाहे आप राजस्थान के हो, मध्य प्रदेश के हो, यूपी के हो, आप कहीं के भी हो, झारखंड, दिल्ली, महाराष्ट्र, ऑल इंडिया के यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकता है। ये डेट यहाँ पर आ चुकी है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पर अनाउंसमेंट हो चुकी है। और इसकी जो लास्ट डेट है, इसकी जो लास्ट डेट है वो 23 जुलाई 2022 यहाँ पर दे रखी है, 23 जुलाई 2022। तो इससे पहले पहले आपको पंजीकरण करना होगा और ये काम आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हो। अभी हम आपको बताएंगे किस तरीके से आपको पंजीकरण करना है। घर बैठे आप अपने मोबाइल के माध्यम से अप्लाई कर सकते हो। और आपके कमेंटों का रिप्लाई भी मैं यहाँ पर देने वाला हूँ, जो भी आपकी प्रॉब्लम थी उसको मैं सोल्व करने वाला हूँ। तो चलिए पहले देख लेते हैं। और ये पूरा का पूरा डेट देख लो आप, यहाँ पे पूरा का पूरा इसका स्ट्रक्चर यहाँ पर आ चुका है बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए 2022 और 23। तो ये इंपॉर्टेंट डेट आपके लिए रहने वाला है। काफ़ी सारे जो विद्यार्थी है वो बोल रहे थे सर तैयारी कैसे करें, तो तैयारी का पूरा बंदोबस्त मैंने किया हुआ है MKS ACADEMY APP पर। मैं आपको बताना चाहूँगा वहाँ पर फ्री में आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर पा सकते हो। वहाँ पर आपको क्या है फॉर्म के अपडेट भी मिलेगी। जी हाँ बिल्कुल आपने सही सुना, MKS ACADEMY जो ऐप है वहाँ पर फॉर्म की अपडेट आपको मिलेगी, जैसे कि आपके फॉर्म कब आएंगे उसके भी अपडेट आपको MKS ACADEMY APP पर मिलती रहेगी निःशुल्क। अगर आपने डाउनलोड कर रखा होगा तो नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। आपके एडमिट कार्ड कब आएंगे उसका भी नोटिफिकेशन आपको MKS ACADEMY APP पर मिलता रहेगा। आपका रिजल्ट कब आएगा उसकी भी अपडेट आपको वहाँ पर मिलती रहेगी। आंसर की वहीं पर आपको मिलेगी MKS ACADEMY APP पर। तो लिंक नीचे दे रखा है, बहुत ही अच्छा ऐप है ताकि आपको नीट नर्सिंग पैरामेडिकल की ए टू जेड इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मिल सके।
अगर आप गूगल प्ले स्टोर पे जाके सर्च करोगे ना, यहाँ पर MKS अकेडमी, तो ये आपको टॉप पे मिल जाएगा MKS ACADEMY APP, ठीक है। डाउनलोड कर लेना, हमने तो ऑलरेडी कर रखा है, तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और इस ऐप पर आपको फॉर्म से रिलेटेड, रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड और एडमिट कार्ड से रिलेटेड और यहाँ तक कि पुराने पेपर वगैरह सब आपको यहीं पर मिलेंगे निःशुल्क फ्री में। तो बहुत ही अच्छा ऐप है अपडेट के मामले में। अगर आप हमारी ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं या फिर कोर्स खरीदना चाहते हैं तो ये व्हाट्सअप नंबर है, इन पर आप बता सकते हो। और वैसे MKS ACADEMY APP है, वहाँ पर भी आपको कोर्स मिल जाएंगे, वहाँ से भी आप बाय कर सकते हो। लेकिन ये सारा क्राइटेरिया आपको MKS ACADEMY APP पर ही मिलेगा, लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में। सो, अब यहाँ पर आप बोलेंगे sir MKS ACADEMY APP तो हम डाउनलोड कर लेंगे, लेकिन इसके बारे में बताओ हमको, ये फॉर्म के बारे में। तो चलो, तो बीएस नर्सिंग देखो यहाँ पर कोर्स 2022-23। तो अब यहाँ पर आप देख पाओगे कि कैसे आपको अप्लाई करना है और ये कौन सा कॉलेज है। टॉप पे देखो आप, ये है गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज, कहाँ का? आपके दिल्ली का। तो ये आपके दिल्ली का जो अहिल्याबाई कॉलेज है वहाँ के यहाँ पर पंजीकरण स्टार्ट है फिलहाल अभी 30 जुलाई तक का मौका है। अब आप बोलेंगे सर हमारे राजस्थान का भी बता दो, हमारे मध्य प्रदेश का भी बताओ, हमारे यूपी का भी बता दो, हमारे पंजाब हरियाणा का भी बता दो। तो ज़रूर बात करेंगे इसकी, बिल्कुल थोड़ा देर है आप बनाए रखिए, पूरी बात करेंगे। जब यहाँ पर अपडेट ही देने आ गए तो पूरे अपडेट देंगे आपको। चलिए पहले इसका देख लेते हैं कि कितनी फीस रहने वाली। फीस आपकी नामात्र यहाँ पर रहने वाली है। अगर कोई गरीब परिवार से बिलोंग करता है विद्यार्थी तो वो भी यहाँ पर कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर कम से कम आपकी उम्र 17 साल होना चाहिए और आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी यहाँ पर होना चाहिए, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ठीक है। चलिए और भी यहाँ पर देख लेते हैं। सिलेक्शन की बात करें तो नीट के बेसिस पे होगा, और नीट के बेसिस पे ऐसे नहीं होगा, पंजीकरण आपको करना होगा। मैंने पहले भी बता रखा है कि नीट के द्वारा कैसे आपका होगा प्रवेश। जैसे आप बीएचयू में लेना चाहते हो, जिपमर में लेना चाहते हो, तो उस यूनिवर्सिटीज़ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। अब आप बोलेंगे सर रजिस्ट्रेशन के फॉर्म कब आएंगे, तो ये आपको MKS ACADEMY APP पर जानकारी मिल जाएगी, वहाँ पर अपडेट मिलती रहती है। जिन्होंने डाउनलोड कर रखा होगा उनको तो मिलना स्टार्ट हो गया होगा। तो यहाँ पर सीटों का वितरण देख लो, 50 सीटें आपकी रहने वाली है। कितनी? 50 सीटें। और यहाँ पर पीस आपके नामात्र रहने वाले, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन इसको हम कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देख पाएंगे, इसकी पीस देख लेते हैं पहले तो। ये तो फॉर्म की पीस है, ये ओबीसी जनरल की हज़ार रुपये और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस की पाँच सौ रुपये, ये इसके फॉर्म की पीस है। अब आप कॉलेज की फीस देख लो कि कॉलेज में कितनी फीस लगने वाली है। जहां पर प्राइवेट कॉलेज वाले आपसे लाखों रुपए ले लेते हैं, तो यहाँ पर गवर्नमेंट आपका मात्र देख पा रहे हो हज़ार दो हज़ार में आपका कोर्स करवा रही है। तो कितना अच्छा होता है, जो गरीब परिवार का बच्चा है वो भी कर सकता है आराम से।
जिनकी आर्थिक स्थिति बहुत ही कमज़ोर है वो भी बच्चा यहाँ से कर सकता है। तो यही फायदा होता है गवर्नमेंट का। और गवर्नमेंट से करने से क्या होता है, आपकी नौकरी भी जल्दी लग जाती है, ये बड़ा फायदा होता है। सही बात मैं आपको बताऊं। अब आप क्या जानना चाहते हो तो आपके कमेंटों से मेरे को पता लगेगा। यहाँ तो देखो कैसे आपको फॉर्म भरना है, चलो मैं इसका प्रोसेस मैं आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद आपके कमेंटों का जिक्र यहाँ पर कर लेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, अहिल्याबाई कॉलेज ऑफ नर्सिंग जो दिल्ली में है, ठीक है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आना होगा, राइट। इसका लिंक टेलीग्राम पर सेंड कर देंगे और टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है, ओके। अब इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर हम आ चुके हैं, तो यहाँ पर आप देख पा रहे इसकी इंपॉर्टेंट डेट वगैरह आप यहाँ पर देख लो और इसका प्रोस्पेक्टस भी यहाँ पर देख लो। तो क्लोजिंग डेट 30 यहाँ पर दे रखी है जुलाई 2022 और यहाँ पर नीट के द्वारा सिलेक्शन होगा। तो इस वाले पे आप पंजीकरण यहाँ से कर सकते हो। अगर आपको एडमिशन लेना है दिल्ली की गवर्नमेंट कॉलेज में तो यहाँ से आपको करना होगा न्यू रजिस्ट्रेशन पे, ओके। तो आप यहाँ पर देख पा रहे ये ओपन हो चुका है और यहाँ आपका नाम, email ID, phone number, mobile number और आपके नीट के एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आपको डालना होगा, सेव करना होगा। इतना सा काम आपको करना है। तो इस तरीके से आपको पंजीकरण करना होगा। घर बैठे भी आप अपने मोबाइल से ये काम कर सकते हो। तो इसका लिंक आपको टेलीग्राम पर मिलेगा। सो यहाँ पर टेलीग्राम फॉलो करने वालों का बहुत ही बड़ा फायदा होता है, यहाँ पर अपडेट मिलती रहती है उनको। और ये टेलीग्राम का नाम है D R M K bro, link इसका नीचे भी दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप टेलीग्राम पे जाके D R M K bro search करोगे तो ये इमेज वगैरह आपको दिख जाएंगे। तो ये हमारा TELEGRAM CHANNEL है, तो इसको आप फॉलो कर सकते हो और पूरे अपडेट यहाँ पर भी पा सकते हो। अब बात आती है तैयारी की, तो यूट्यूब से भी आप तैयारी कर सकते हो। जो हमारा JK LOAN JOB CHANNEL है यूट्यूब पर, बहुत ही अच्छी तैयारी, रोजाना प्रैक्टिस क्वेश्चन वगैरह आप यहाँ से पा सकते हो। JK LOAN JOB CHANNEL पर प्रैक्टिस क्वेश्चन नॉन स्टॉप। और इसके अलावा ये GK MCQ MK channel, तो दोनों का लिंक नीचे दे रखा है। इन यूट्यूब चैनल के माध्यम से घर बैठे आप तैयारी कर सकते हो। और जिनको हमारा पेड कोर्स लेना है, पीडीएफ वगैरह, नोट्स वगैरह, LIVE CLASS वगैरह, तो वो MKS ACADEMY पर उपलब्ध है, उसको डाउनलोड करके आप प्राप्त कर सकते हो। सो यहाँ पर आपके कमेंट मैंने ओपन कर लिए। रूबी पटेल का कमेंट है, you are great teacher, thank you sir. Ruby Patel आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसे कमेंटों से थोड़ा मोटिवेशन हमको भी मिल जाता है। तो योगेश को बहुत बहुत धन्यवाद, नौसेद को बहुत बहुत, दिनेश को बहुत बहुत दिन, यहाँ पर दिनेश आपका शायरी आई नहीं, एक शायरी और लिख दो आप दिनेश, ठीक है, मजा आ जाएगा। प्रीति यादव को बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। अ, समर का कमेंट है, सर हमने बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम का एप्लीकेशन फॉर्म नहीं भरा तो गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन कैसे मिलेगा? बिल्कुल कैसे मिलेगा, अगर आपने फॉर्म ही नहीं भरा तो कैसे मिलेगा, ये तो सोचने वाली बात है, आपको भरना चाहिए समीर।
अब तो एक ही ऑप्शन है कि जहाँ पर नीट के बेसिस पे हो रहा है ना तो वही आपको ले सकते हैं। तो नीट का दिया होगा तो आपको प्रवेश मिल सकता है। बिंदास गर्ल्स का कमेंट, थैंक यू सर. एक क्वेश्चन है बीएस नर्सिंग के लिए कोई भी अच्छी सी बुक बताइए जिससे रीडिंग। चलो बुक मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप MKS academy app download करोगे तो वहाँ पर आपको बुक मिल जाएगी, बीएस नर्सिंग की बुक आपको मिल जाएगी थ्री फोर नाइन वाली ये बुक है। इसमें बुक भी मिल जाएगी आपको, नोट्स भी मिल जाएंगे, इसमें आपको ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। आपको मार्केट से कोई भी खरीदने की रिक्वायरमेंट नहीं है, वो MKS academy पर ही आपको बुक मिल जाएगी। तभी तो मैं आपसे MKS academy app download करने के लिए बोलता हूँ, ताकि वहाँ पर आपको अपडेट भी मिलती रहे, पूरा का पूरा क्राइटेरिया वहाँ पर आपको मिलता रहे। रीना साहब को बहुत बहुत धन्यवाद, माधुरी को बहुत बहुत धन्यवाद। अ, सर नीट में कितने नंबर चाहिए, तो इसका वीडियो मैंने बना दिया है, जाके देखो चैनल पे कि कितने नंबर आपको चाहिए बीएस नर्सिंग के लिए, कम से कम चार सौ। शिवानी यादव को बहुत बहुत धन्यवाद और यहाँ पर प-, पारुल सिंह को बहुत बहुत धन्यवाद, वीरेंद्र, सुमित, मनीष, आप सभी को, राहुल, बहुत जितना धन्यवाद कहूँ उतना ही कम है। Reena Sahu, sir R U H S में यूपी वालों को बीएस नर्सिंग में एडमिशन के लिए कितने नंबर लाना होता है? रीना साहू, आप तो कम से कम सेवेंटी प्लस ले आना हो जाएगा, ठीक है, और आराम से आप लेकर आओगे, मेरे को पक्का यकीन है आप तो एट्टी प्लस ले आओगे क्योंकि आप इंटेलिजेंट हो काफ़ी। नेहा रानी को बहुत बहुत धन्यवाद। तन्वी, सर क्या एडमिशन फॉर्म चालू है, इसलिए हमें नीट का एग्जाम देना होगा? नीट का एग्जाम तो हो चुका, ठीक है, और दे भी लिया होगा, अब आपको ओनली रजिस्ट्रेशन यहाँ पर करना है। पवन, सर बारहवीं में, अ, टू सब्जेक्ट में कंपार्टमेंट है तो मुश्किल है प्रवेश लेना। सर बीएस नर्सिंग के लिए कितने नंबर चाहिए होता है सरकारी कॉलेज के लिए? कम से कम साठ सत्तर परसेंटेज, सिक्सटी फाइव तो होना ही चाहिए। तनु को बहुत बहुत धन्यवाद। और रूबी पटेल, कॉलेज में नीट के बीएस नर्सिंग के लिए आपको देखो अपडेट मिलता रहेगा अगर चैनल सब्सक्राइब कर रखा होगा ना तो। सर प्लीज़ जीके का पेपर इंग्लिश लैंग्वेज में भी बनाओ, ठीक है बना देंगे, MKS academy पर आपको मिल जाएगा। सर एमपी में पैरामेडिकल बीएस नर्सिंग के एक साथ, जी हाँ बिल्कुल, देखो अभी पहले बीएस नर्सिंग के आएंगे तभी मध्य प्रदेश में पैरामेडिकल के फॉर्म आएंगे। सर हमने बीएस नर्सिंग किया है, क्या मुझे जीएनएम में एडमिशन मिल जाएगा? अच्छा बीएससी किया हुआ है ओनली, तो आराम से मिल जाएगा, क्यों नहीं मिलेगा, आराम से मिलेगा। Prince Kumar, sir BS nursing के लिए कौन कौन सा एंट्रेंस एग्जाम होता है, प्लीज़ हेल्प मी। देखो बीएस नर्सिंग के लिए तो नीट का होता है और एक होता है आपका बीएस नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम, ठीक है।
जल यादव को बहुत बहुत धन्यवाद, प्रेम सैनी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को इतना सारा प्यार आपका बना रहता है तो बिल्कुल भी हमको गिव अप करने का मन नहीं करता, हर बार आपको अपडेट देने का मन करता है। सर जुलाई के बाद अब कोई बी एस नर्सिंग के प्रोग्राम अभी, अभी तो आएंगे ना, राजस्थान में आएंगे, मध्य प्रदेश में आएंगे, ठीक है, हरियाणा में आएंगे, बहुत सारी जगह आएंगे, अभी तो दिल्ली में आएंगे। डिस्टेंस कोर्स पोस्ट ग्रेजुएशन के हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। MKS ACADEMY APP पे जाओ, सारी इन्फॉर्मेशन पाओ, सिंपल सी बात है। सर एल एल एम बी में भरे जाएंगे तो वीडियो मिल जाएगा आपको संगीता, ठीक है। आरती एमपी में कब आएंगे, तो एमपी में सितंबर तक फॉर्म निकाले जाएंगे। तो मैं यही कहूँगा यूपी में कोई BSc NURSING का कोर्स तो है ना आपका, यूपी में अभी लाला लाजपत राय वाला अवेलेबल है, उसके फॉर्म निकाले जाएंगे। राजस्थान का मैंने आपको बताया रखा है, अगले महीने आने वाला है। तो मैं यही कहूँगा बस आप तैयारी करते रहो, फॉर्म की अपडेट तो मैं आपको देता रहूँगा, ठीक है। अंशु, आप सभी के कमेंट मैंने देख लिए, आपके कहीं से महाराष्ट्र के हैं और शुक्रिया गुरु जी, ठीक है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। MKS ACADEMY APP पे जाओ, पुराने पेपर पाओ, एडमिट कार्ड कब आएंगे उसकी जानकारी पाओ, पेपर फॉर्म कब आएंगे उसकी जानकारी पाओ, लिंक नीचे दे रखा है डिस्क्रिप्शन में। अगर फिर भी कोई डाउट है तो बताओ मेरे को, आपकी हर समस्या मैं सोल्व करूंगा।